दादी इस दिवाली मुझे ढेश सारे पटा के और मिठाई चाहिए हाँ बेटा जल्दी से ये दिए बिक जाए फिर मैं तुझे पटा के और मिठाई खरीद दूँगी दादी तुम देखना ये सबी दिये जल्दी से बिक जाएंगे क्योंकि अपने देश की चीजों को और नहीं ख़िता चाहेगा बाट तो सही कहा बेटा अरे साहिब दिये लेलो बहुत अच्छे है नहीं हमें नहीं चाहिए अरे बेटा दिये लेलो आव आव तुम भी लेलो तुम भी आजाओ अरे दादी जी हम रंग भी रंगे लाइट और छान लेले जा रहे है हम दिये नहीं ले सकते कोई बात भी बेटा दादी साम हो गया अभी तर कोई दिये नहीं बिखे हाँ बेटा शायद कल दिये बिख जाए चल धर चलते हैं दादी तुम्हें तो बहुत तेसे मुखा रहे हाँ बेटा मुझे माफ कर दे मैं तेरे लिए मिठाई और पटा की नहीं खरीद पाई कल दिये भी तु नहीं बिखे न परना कुछ पैसे हो ही जाते तो मैं तेरे लिए कुछ ना कुछ तो खरीदी देती कोई बात नहीं दादी तुम आराम करो मैं दिये बेच कर आती हूँ दिये ले लो मटी से बनी दिये हे छोटी लाइट वाले दिये है क्या नहीं भाईया मटी वाले दिये है तो फिर नहीं चाहिए आंटी दिये ले लो मटी के है कॉलरफुल लिये हैं क्या डिसाइन वाले नए मन्टी के सिंपल वाले दिये हैं नए तो फिर हमें डिशाइनर दिये चाहेगी सिंपल वाले नहीं चाहेगी अच्छे सुनो ये दिया कैसे दिया 10 का 5 दिया अरे तुम तो बड़ा महगा दिया बेच रही हो एक काम करो 10 रुपए के दस दिये दे दो तो फिर मैं ख़रीदूगे तुमसे ये नहीं हो पाएगा दीदी तो फिर मैं तुमसे दियाने खरीदूगे आती वाली है और मेरे पास नाही मिठाईया है और नाही पटाखे अरे बेटा तुम रो क्यों रही हो क्योंकि मेरे दिये कोई नई खरीद राया है क्योंकि ये simple बट्टी के दिये है मेरा कुछ दूर पर दुकान है जालर और बिजली का तुम ये दिये चलकर मेरे साथ बेचो मैं बाहर एक बोट लगा दूँगी और लिखतूंगी कि एक ज्ञालर के साथ 25 दिये फिरी वो भी 100 रुपे में तुम देखना कैसे सवाते हैं तुम्हारे दिये भी बिख जाएंगे और मेरे ज्ञालर भी बिख जाएंगे शुक्रिया देटी शुक्रिया कैसा तुम फिर चलो जल दी से अपने दुकान की चीजों के साथ साथ करीबों की भी दुकान की चीजों को बिचवा देना चाहिए ताकि उनकी दिवाली भी खुशियों से भर जाए आप सभी को हैपी दिवाली बेही तरब से